A very good morning to all my dear friends, मैं हूँ प्रशांत मावानी, I hope you all are in good age 4th May 2020 है, दिन है मंडे, दिन की शुरुवात करेंगे Abraham Lincoln साथ के एक बहुत ही important quote के साथ Give me six hours to chop down a tree and I will spend the first three sharpening the eggs लगभग आप कह सकते हैं 65% जितना वक्त, अगर Abraham Lincoln को कोई task दिया जाए, कोई difficult task दिया जाए तो लगभग 65% जितना वक्त जो हैं, वो preparation में करेंगे और वो दुनिया के एक बहुत बड़े leader भी हो चुके हैं, आज भी बहुत सारी किताबों में उनके जीवन के बारे में, उनकी जो good habits हैं, उनके बारे में आपको पढ़ने को मिलता है तो dear friends, this is very important, जो भी चीज़ करें, for example, अगर आप कोई particular examination की preparation कर रहे हैं, तो ज्यादा से ज्यादा वक्त जो हैं, वो आपको preparation में देना चाहिए, this is the key इसके जाद, dear friends, आपकी preparation को और ज्यादा मजबूत करने के लिए, study IQ ने smart course launch कर दिया है, यह smart course, भारत की best faculties ने design किया है, pre और mains, दोनों examination को cover करता है, यह smart course, payment की बात करें, तो EMI option भी available है, और ज्यादा जानकारी के लिए, all you have to do is, download our mobile application on your mobile phone, lecture की video को download करना चाहते हैं, check out my tele telegram channel, lecture को दूसरे students के साथ शेर जरूर करें, वीडियो भसंद आता है, then hit the like button, and please don't forget to subscribe to our YouTube channel, dear friends, आज हमारे table के ओपर total 6 articles है, आज का सबसे important अगर कोई article है, तो यह वाला है, why millions defied the lockdown, यह क्यों important है, वो जब हम इसको discuss करेंगे, जब यह खत्म होगा, यह particular article के ओपर जो discussion है, व lockdown 3.0, no comfort in numbers, or the non-dead lessons, यह 6 articles हम discuss करने बारे हैं, सबसे पहले बात करते हैं, why millions defied the lockdown, आपने यह तस्वीर देखी होगी, यह काफी एक famous तस्वीर है, इसके अलावा भी बहुत सारी अलग-अलग images, अलग-अलग तस्वीर हैं, वह आपको net के ऊपर देखने को मिलेगी, migration के कारे में काफी सारी discussion already कर ली है, तो आज फिर से हम इस तस्वीर को या फिर इस topic को discuss क्यों करें, क्योंकि इस article में बहुत ही important concept हमें पढ़ने को मिलता है, और यह concept ऐसा है, जो आपके mains examination में, answer writing में, यह concept आपके answer में, वो जो weight चाहिए, वो weight add करेगा, बहुत सारे लोगों के दिमाग में यह प्रशन था, कि यह जो गरीब लोग हैं, यह समझते क्यों नहीं है, यह जो migrants हैं, वो cooperate क्यों नहीं करते हैं, क्या यह 500 km की journey चल कर कर पाएंगे, क्या उनके पास यह जो सामान हमें देखने को मिल रहा है, क्या यही सारी चीज़े उनक पास थी, क्या इसके अरावा कोई इनके पास प्रॉपर्टी, ऐसेट, ऐसी कोई चीज़ है, आंसर इस नो, शायद इनके पास नहीं है, शायद उनके पास थोड़ी बहुत चीज़े होगी अपने गाउं पे, लेकिन उनका गाउं जो है, वो 500, 1000, बहुत सारे लोगों के लि कोड़कर आपने गाउं की तरफ वापस क्यूँ गए? क्या वो डर गए थे? नो, उनके अंदर साहस की कमी नहीं है, उनको सिक्योरिटी फिल नहीं हो रही थी, उनको गुसे से ज्यादा वो ऐसा फिल कर रहे थे, कि उनको छोड़ा गया है, अपने हाल पर ऐसे ही छोड़ द पोवर्टी लाइन to dignity ngay. एक लंबे टाइम से हमारे देश में हमने पोवर्टी लाइन को फॉलो किया है अब वक्त आ चुका है के पोवर्टी को साइड में रखे हैं पोवर्टी लाइन जो हैं that is not that useful हमें dignity लाइन के फिलिपाइन्स की अगर बात करें तो वहाँ पर बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं कि वहाँ के गरीब जो हैं वो इतने एग्रेसिव हैं हमारे देश में आप बहुत सारे ऐसे गरीब इलाके हैं महले हैं वहाँ पर चले जाएए लोग आपको देखेंगे लेकिन आप आपको लू नहीं कि आपने आपके पास खाना है वो ऐसा नहीं मिनस बैठ कर सिर्फ देखेगा नहीं कहने का मतलब यह है कि अगर उसको पता चलेगा कि आपके पास पैसे है दिन कुछ लोग आएंगे आपको लूट लेंगे यह नो पूरा रोड के उपर आपकी सारी चीज़े जो है वो हैं तो सबसे ज्यादा इंपक्ट भी उनके उपर होता है दो हजार ग्यारा बारा में भारत ने सर्वे किया था और उस टाइम पर ट्वेंटी टू परसंट जितने हमारे देश के लोग जो हैं वो गरीबी रेखा से नीचे रहते थे यानिकि ऑफिशिले ट्वेंटी ट्वे देश में गरीब हैं यह ऐसा ट्वेंटी इलेवन ट्वेल में हमें पता चला हमारे एस्टिमेशन में तब से लेकर आज तक यह नो दस सालों में जीडी पी का ग्रोथ जो हैं वो भी काफी अच्छा हुआ है और आज होफ़ली बहुत सारे लोग जो हैं वो गरीबी की रेख है उसके बहार निकल गए होंगे लेकिन यह जो आंकड़ा है वो आंकड़ा हमें पता नहीं है वी आर नोट शूर अबाट इट हमें एक थरो सर्वे फिर से करना होगा तभी हमें पता चलेगा कि इसका आकड़ा क्या है फिर कुछ लोग ऐसे हैं फिर एक्जमपल यह हैं गर ऐसे परिवार हैं जो आपको exactly यहां पर देखने को बिलेगे लेकिन उस परिवार में अगर किसी earning member जो पैसे कमाता था पिताजी है या फिर भाईया है या फिर मदर है सिस्टर है जो भी earning member है उनकी for whatever reason बहुत सरे लोगों की मृत्यू रोड accidents में हो जाती है तो वो परिवार जो हैं वो गरीबी की रेखा के उपर था लेकिन वो गरीबी की रेखा के नीचे चला जाएगा किसी के घर में कोई बिमारी आ गई तो भी यह चीज हो जाएगी कि earning member भले ही नहीं है किसी और व्यक्ति को बिमारी हुई तो फिर यह जो border पर रहने वाले border यानिकी गरीबी line क border के थोड़े उपर रहने वाले जो परिवार हैं वो गरीबी की चपेट में आ जाएगे किसी की जॉब चली गई तो भी यह हो सकता है और यह होता है हमारे देश में फिर gig economy के बारे में आप जानते हैं कि एक नए प्रकार की jobs generate हुई है हमारे देश में जैसे के ओला और अब परिला के तहट चलाते हैं और या फिर अबेर के तहट और जितना उनको काम मिलेगा लगे लिए उतना वो उनको ज्यादा पैसा मिलेगा कई बार काम ज्यादा होता है कई बार नहीं होता है कई बार इंकम ज्यादा होती है कई बार कम होती है तो यह भी एक gig economy बहुत सारे ल तो clear definition नहीं है कि कौन employed है कौन self-employed है तो ये भी भारत को इसके बारे में भी सोचना चाहिए और सबसे important concept जो है यहाँ पर वो यह है कि McKenzie जो है McKenzie ने गरीबी रेखा नहीं लेकिन एक empowerment line design की है empowerment line मेरा मानना है कि गरीबी रेखा से काफी ज्यादा holistic है इसमें 8 चीज़े देखी जाती है ड्रिंकिंग वोटर यानिकी पीने का पानी, education, energy यानिकी fuel, gas, etc. LPG, फिर food, healthcare, housing, sanitation और social security यह 8 चीज़े जो है इसको empowerment line में देखा जाता है या फिर गिना जाता है मेरा मानना यह है और हम सब I think will agree on this thing कि यह 8 basic चीज़े जो है वो हर एक व्यक्ति को मिलनी चाहिए, हर एक व्यक्ति के पास इन सारी चीज़ों का access होना चाहिए I'll give you just one example बाकी के जो चीज़े उसके बारे में आप खुद सोचेगा है मैं चाहता हूँ कि आप सोचे और आप सोच भी पाएंगे drinking water आप सोचेंगे कि drinking water जो है वो इतना ज्यादा हम important नहीं मानते हैं लेकिन drinking एक अच्छा जो पेजल कहते हैं potable water अगर व्यक्ति को नहीं मिलता है तो बहुत सारे diseases on the spot आपको कुछ नहीं होगा अगर आप 5-6 दिन ऐसा पानी पिएंगे तो then you'll survive ऐसा नहीं है कि आप मर जाएंगे लेकिन एक long term impact जो है आपके body के उपर ऐसी होगी for example renal failure या फिर जो stones हम कहते हैं kidney के उपर बहुत सारे diseases आपको हो सकते हैं फिर एक गरीब व्यक्ति जिसको पीने का पानी स्वच नहीं मिल रहा है वो फिर क्या kidney के operations और dialysis और यह सारी चीज़े effort कर पाएगा तो this is just one example तो यह 8 basic चीज़े हर एक व्यक्ति को मिलनी चाहिए फिर McKenzie की एक research भी काफी interesting है आप यहां पर देखिए this one here गरीबी की रेखा के नीचे 22% जितनी हमारी population है लेकिन अगर आप empowerment line को देखे तो हमारे देश की 56% population this is most important thing यह इस पर आप focus करें आप एक बार आराम से PDF को download करने के बाद इसको देख लीजेगा मैं आपको फिलाल जो most important part है वो बता दिया है मैंने आपको 2014 में McKenzie ने बताया कि भारत में 56% ऐसे लोग हैं जो empowerment line के नीचे रहते हैं यानि कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको यह आठ में से साथ चीज़े ही available हैं बहुत सारे ऐसे हैं जिनको छे जिनको तीन जिनको एक भी नहीं तो ऐसे सारे लोग जो हैं वो इस empowerment line के नीचे और ऐसी हमारे देश की 56% population हैं हमारे देश का paradox भी आप जानते हैं एक जगा पर आपको दुनिया के सबसे अमीर लोग मिलेंगे और उसी शहर में फॉर एक्सेंबल मुंबई में दुनिया के सबसे गरीब लोग भी आपको देखने को मिलेंगे social welfare जो हैं जो हम एक मदद प्रोवाइट करते हैं बेनेफिट प्रोवाइट करते हैं तो उसको भी हमें बदलने की आवश रखता है तो बी होनेस्ट जाम के आने से जाम यानि की जंतन एकाउंट आधार नंबर और मोबाइल फोन इसके आने से targeted जो एक leakage था जो पहले पैसे कोई बीच में से खा जाता था तो ये सारी चीज़े एक बहुत हद तक बंद हो चुकी है इसका काफी एक positive benefit हमें देखने को विला है लेकिन अब हमें इसको एक और level पर ले जाना होगा real time real time यानि कि अगर आपको let's say कोई ऐसी किसी जगा पर कोई बाढ़ आ गई या फिर coronavirus की second wave आ गई whatever कोई भी ऐसा natural disaster हुआ तो जितने भी उस area के लोग हैं खास करके सबसे गरीब जो लोग हैं उनको ये message पहुंच जाना चाहिए text message है you know whatsapp के माधियम से video message के माधियम से आप पहुंचा सकते हैं कि आप जहाँ पर हैं वहाँ पर रहिए आपको मदद जो है वो मिल जाएगी हमें पता है कि आप यहाँ पर है हमने आपको यानि हमने यानि कि government ने आपको mobile phone के माधियम से locate कर लिया है आप इतने लोग होंगे परिवार में आपको खाना पीना सारी basic चीज़े जो है वो जल्द से जल्द provide की जाएगी और मैं तो इसको एक और level पर ले जाना चाहता हूँ मैं चाहूंगा कि timely updates मिले अगर किसी को बताया है कि एक घंटे के अंदर आपको मदद मिलेगी तो every 10-15 minutes उनको notification मिलना चाहिए कि 40 minutes के अंदर आपको मदद मिलेगी, 30 minutes के अंदर मदद मिलेगी, 5 minutes दूर है मदद आपसे तो ये एक sense of confidence पैदा करेगा लोगों के अंदर तो ये situation जो आज हुई है, migrant जो एक जिगह छोड़कर दूसरी जिगह पर चले गए ये जो तस्वीर वाली situation हुई है और कितना painful होगा ये, आप सोचिए तो ये चीज नहीं होती, right? तो empowerment line जो हमने discuss की है this is the most important thing और इससे क्या-क्या चीज़े आगे हम कर सकते हैं यहाँ पर एक दूसरा concept दिया है कि हम एक आधार प्लस निकालें, आधार प्लस प्लैटफॉम में लोग अपना job status, अपने income, asset, access to amenities, residence, contact number ये सारी details आधार authority के साथ share करें और फिर देखिए, जब भी ऐसी कोई बात आती हैं तो लोग कहेंगे कि फिर data का क्या होगा, personal तो government को ये assurity देनी होगी कि एक तो है security, data जो है इसको secure रखा जाएगा और एक है privacy कि इसका दूर उप्योग नहीं होगा ये दो चीज़े ऐसी है कि अगर इसको संभाल लिया तो फिर लोग अपना data जो है खुशी खुशी लोगों के साथ, लोगों इंटसेंस government के साथ शेर करने के लिए तयार होंगे तो इससे हम और अच्छी तरीके से एक परिवार को और की income को target कर सकते हैं, identify कर सकते हैं जब भी कोई ऐसी natural disaster या फिर ऐसी कोई situation आती है, तब हम उनको मदद जो है वो पहुचा सकते हैं, अलग-अलग माधियम से हैं, उनको पैसे पहुचा दिया है, आपने फिर खाने पिने की चीज़ें जो है, वो locate करके पहुचा दी, तो this will be a game changer, और जो गरीबी की एक line है, that is गरीबी की जो line है, वो outdated हो चुकी है, अब हमें यह जो नया concept हमने, empowerment line जो है, यह हमारा एक benchmark, यह हमारे लिए एक line होनी चाहिए, और यह भी ख़बर मिली थी के labor ministry जो है, वो एक you win करके चीज़ बना रही है, जो एक आधार plus database तरह ही है, और यहाँ पर यह जो empowerment line है, उसी प् progress कहाँ पर कहाँ तक हम पहुँचे है, यह सरी details भी government को public में share कनी चाहिए, ताकि हमें पता चले के हम कहाँ पर हैं, moving on to next item, bricks against COVID-19, bricks के 5 देश, Brazil, Russia, India, China and South Africa, आपकी screen के ओपर है, Brazil, B for Brazil, South America, continent का सबसे बड़ा देश, Amazon jungle के लिए काफी जाना जाता है, यह देश, right, काफी green है, काफी natural है, और equator यहाँ से पास होती है, फिर Capricorn जो है, वो भी यहाँ से पास होती है, फिर R stands for Russia, दुनिया का सबसे बड़ा देश, Arctic Circle की line जो है, वो यहाँ से पास होती है, 66.5 degree, फिर R stands for India, right, then you have China here, और S is for South Africa, यह the economically developed देश, in terms of Africa, right, compared to, बाकी यह सारे देश जो है, इनको developing देश माना जाता है, दुनिया की कुछ 41% जितनी population, let me write it down here, 41 जितनी population यहाँ पर रहती है, और दुनिया की 22% जितनी GDP जो है, वो यह पांच देश, मिलकर इतनी GDP जो है, वो यह पांच देश का हिस्सा है, दुनिया is on as we all know, और भारत की बात करें, तो भारत दुनिया का सबसे बड़ा HCQ यानि की hydroxy chloroquine नम की यह जो दवाई हैं, जो malaria के लिए हम यूज करते हैं, तो इसका सबसे बड़ा producer है, भारत ने सार्क के देशों को, फिर हमारा जो extended neighborhood यानि की गल्फ रीजिन में, रश्या, ब्राज इसराइल, USA, इन सारे देशों में भारत ने यह HCQ जो दवाई हैं, वो पहुचाई हैं, ब्रिक्स ड्रिवन फार्मा एलाइंस की शुरुआत कर सकता है, भारत के एक बड़े लेवल पर दवाईों का production हो, इसके साथ जड़ी हुई जो kits हैं, इन सारी चीज़ों का production हम कर सकते हैं, तो यह रही भारत की बात, चाइना ने भी काफी सारे देशों की मदद की, चाइना का एक Health Silk Road Doctrine की शुरुआत की उन्होंने इटली और एरान में बहुत सारी चीज़े पहुचाई, कुछ 31 टन जितनी सप्लाइस में, जो मास्क और जो भी essential gears है, यह सारी चीज़े उन् रॉम यानि की इटली में 12 मार्च को पहुचाई, उसके 6 दिन बाद 18 मार्च को उन्होंने मिलान नाम का जो शहर है, वहाँ पर चाइना ने मदद पहुचाई, मिलान इस इन इटली अफकोर्स, और एरोप के बहुत सारे देशों में, वाया एर, यानि की एरो प्लेन के सामान पहुचाया, इन फैक्ट, यूएस प्रेजिडेंट डोनाल्ड ट्रम्प की एक रिक्वेस्ट के उपर, रॉश्या ने मेडिकल सप्लाइज और एक्सपर्ट्स नियू यूवर्क में भेजे, और रॉश्या इसमें काफी आगे हैं, रॉश्या के पास जो इमरजनसी सर की हैं, दुनिया के लग-लग देशों के मेड़द की हैं, साफ आफरिका भी आफरिकन कॉंटिनेंट में काफी अच्छी हल्प कर रहा है, सिर्फ ब्राजिल एक ऐसा देश हैं, जो इतना अच्छा नहीं है, ब्राजिल के बारे में बहुत सारी नेगिटिव चीज़े हमें HADR काफी अच्छी तरीके से किया है, और अब हम चाहते हैं, या फिर ऐसा हो सकता है, कि BRICS जो हैं, उसको हम WHO, यूरोप के देश, नोर्थ अमेरिका, इन सारे देशों के साथ, उनके जो एफर्ट्स हैं, उनके साथ जोइन्ट कर दें और एक नया पूल बनाएं, ताकि हम स को देशों को काफी पैसे भी पहुँचा है, बारत को वन बिलियन डॉलर की एक लॉन दी गई, चाइना को वन बिलियन डॉलर की लॉन दी गई, साथ आफरिका को, ब्राजिल को दी गई है, ये काफी सारे पैसे, और NDB के जो प्रेजिडेंट है, उनका नाम क्या है, ये है क्वेस्टन, तो उनको ने बताया है कि NDB जो है, उनकी कैपैसिटी है, कुछ ये टैन बिलियन डॉलर, तो ये पैसे काफी, टैन बिलियन डॉलर is a big amount, तो इसका इस्तमाल भी करोना विरस के वोर में हम कर सकते हैं, फिर एक एडिटोरियल है, slow release, balancing lives and livelihoods, इससे पहले भी हमने बाला है इस साल, तो ये negative में भी जा सकता है, और हम ऐसा नहीं चाते है, इस लाइक बैटरी, मैं बैटरी की साब से इसको देखता हूँ, यूनो हमारी कार की बैटरी, अगर कार आपने lockdown की शुरुआत हुई तब से आपकी कार को एक बार भी आपने start नहीं किया है, और तो बैटरी जो है, वो देरे-देरे drop होती जाएगी, उसका जो power जो है, उसका level जो है, वो देरे-देरे drop होता जाएगा, और एक ऐसा point आएगा, कि उसके बाद अगर आपने इसको start नहीं किया कार को, तो फिर बैटरी जो है, वो means car को start करने के लिए आपको jump start देना पड़ेगा यानि कि दूसरी बैटरी से आपको थोड़ा power supply करना पड़ेगा, और वो भी अगर आपने नहीं किया एक लंबे time तक, तो फिर बैटरी बिगड़ भी सकती है, शायद आपको charge करने के लिए उसको किसी store पर भेजना पड़े, 24 hours उसको charge करना पड़ेगा, या फिर पूरी बि तक extend किया गया है, और शायद बहुत सारे शहर ऐसे होंगे, बहुत सारे pockets ऐसे होंगे, जहां पर लोगणा जो है वो और ज्यादा extend किया जा सकता है, केरिला स्टीट ने काफी अच्छा performance किया था, और केरिला ने कुछ green zones जो हैं, वहाँ पर भी basically home ministry जो central government है, उन्होंने एक पूरा एक boundary create की है, तीन zones बनाया है, red, orange और green, तो red में क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है, do's and don'ts जो है, तीनों zones के लिए central government ने release किया है, और उसको अब breach नहीं कर सकते हैं, green में आप और ज्यादा चीज़ों को tight करना चाता है, you can do it, लेकिन central government की जो एक रेखा है, उसके बाहर आप नहीं निकल सकते, तो, केरला ने और ज्यादा curves लगा है, और ज्यादा strict बनाया है, हमाहूल, green zone के लिए, and I think that is not bad, right, ये अच्छी बात है, एक proactive step अगर कोई state ले रहा है, that's fine, लेकिन economic activities को जल्द से जल्द हमें start करना जो है, ये भी हमारे लिए बहुत ही important है, क् कि देखे, लोगों के पास अगर काम नहीं होगा, बहुत सारे reports ये भी बता रहे हैं, कि लोग भूखे मनने की वज़े से मर जाएंगे, rather than coronavirus, in absence of medical remedies, prevention remains the only option, हमारे पास कोई इसकी दवाई नहीं है, तो एक ही option है, right, social distancing को maintain करना, लोग mask पहने, hand washing, एक, you know, हमारी नई आदत बन जाएं, और physical distancing, ये हमारा एक नया normal जो है, वो हमें बनाना होगा, और ये सारी चीज़े हैं, आज की हमारी एक नई reality भी बन जाएगी, इसके साथ साथ बहुत सारे राज्ये हैं, for example, केरिला है, पंजाब हैं, बहुत सारे से राज्ये हैं, जहां पर जिनके लोग जो है, वेस्ट एजिया और दूसरी जगह उसे, तो उनको भी संभाल लेना, उनको भी, अफकोर्स उनके घर और सारी चीज़े यहां पर हैं, लेकिन उनको कॉरंटीन में रखना, उनको चेक करना, टेस्ट करना, ये सारी चीज़ें हमें प्रोवाइड करनी होगी, और इन सारी ची त्यारियां जो हैं, अलग-अलग राजियों को कर देनी चाहिए, बहुत सारे राजियों ने उसकी तैयारी जो कर ली हैं, पर एक्जापल कुछ दिनों पहले केरला की चीफ मिनिस्टर का ये स्टेटमेंट था, कि अगर माइगरेंट्स वापस आते हैं, तो केरला स्टेट जो हैं, वो उनके लिए तैयार है, पर एक्जापल, फिर डिरिंग लोगडाउन 3.0, ये भी इसी के साथ जुड़ा हुआ है, इंपोर्टन है, कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं, जो हमने अलरे डिस्कस के लिए, कुछ इसमें नहे पॉइंट्स हैं, जैसे के बहुत सारे करना इतना एजी उनके लिए नहीं होगा, बहुत सारे स्टेश को, बहुत सारे चोटे बड़े बिजनेस को पैसे प्रोवाइट करने पढ़ेंगे, बहुत सारे गरीब लोगों को पैसे प्रोवाइट करने पढ़ेंगे, तो ये सारी चीज़े होगी, और हमारे जो बड़े एक्टिविटी जो है वो एक वक्त के बाद इसकी शिरुवात होगी फिर GST के आने से हमारे देश में जो सप्लाइ चेन है जो बिलिंग है वो भी एक हो गया तो फिर अब प्रोब्लम एक नया हमारे सामने हो गया है कि अगर आप एक जगा पर कोई प्रोडक्शन करते हैं मान नहीं होगा तो GST के आने से जो एक पूरी सप्लाइ चेन है अच्छा हुआ था लेकिन GST कोई पेंडेमिक को तो ध्यान में रखते हुए डिजाइन नहीं की थी लेकिन अब यही एक सीमलेस जो पैन इंडिया करेक्टर है बहुत बड़ा हर्डल बन चुका है इसका मतलब य नहीं है कि हमें GST को हटा देना है लेकिन यह एक रियालिटी है फिर टेस्ट की बात करें तो गुड नियूस यह है कि जो मिलियन टेस्ट यह निकि दस लाख लोगों को टेस्ट करने का जो एक आंकड़ा है तो भारत ने वो एचीव कर लिया है इंफेक्शन रेट हमारे दे हम फोलो नहीं कर सकते हैं तो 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 बेजिकले अवरे इंफेक्शन आइटम नो कंफर्ट इन नंबर्स यह वेस्ट बेंगोल के ऊपर लिखा गया एक एडिटोरियल है वेस्ट बेंगोल में बहुत कम टेस्ट हो रही है और वहां पर 48 मृत्य हुई कोरोना वाइरस की है वेस्ट बेंगोल लेकिन टेस्टिंग की बात करने तो जो बॉटम चार स्टेट से हैं उतनी ही टेस्ट वहां पर हुई है देश की एवरेज भी इतनी कोई खास नहीं है दस लाख लोगों में से सेवन हंड़न ट्वेंटीवन लोगों की हमने टेस्ट की है उन एन एवरे लेकिन इस राज्य का जो फेटालिटी रेट है वो भी काफी ज्यादा है 13% के आस पास है तो डेटा छुपाने से कुछ नहीं होगा ज्यादा लोगों को अगर चेक नहीं किया गया टेस्ट नहीं किया गया तो एक ऐसा वक्त आएगा कि जब आप जो भी छुपाने की कोशि कर रहे हैं वो फिर आप चुपाना ही पाएंगे और ये देश के लिए दुनिया के लिए और उस राज्य के लोगों के लिए भी एक बहुत ही खराब और बहुत ही दुखत नियूस होगा कि अगर ये वाइरस स्प्रेड होने लगा तो एक दूसरी इंटरेस्टिंग चीज लाइन जो है वो आपको यहां पर पड़ने को मिलती है वो ये है कि एक राज्य में ज्यादा अगर नंबर्स आ रहे हैं कैसिस के नंबर्स ज्यादा आ रहे है तो इसका मतलब बुरा नहीं है इटीज के वहाँ उस राज्य में टेस्टिंग जो है वो ज्यादा हो रही है ले लेकिन ब्रत्यों दर्व ज्यादा होना जो है वो एक चिंता का विशह हैं तो WHO की जो एडवाइस हैं उस एडवाइस के उपर वेस्ट बेंगोल को काम करना होगा और यह जो थोड़ा और एक्सेंट हुआ है लोकडाउन तो यह राइट टाइम है जो भी ग्राउंड लोस्ट ह का यह टाइमस ओफ इंडिया का एक एडिटोरियल है दन नंदेद लोसस एक नंदेद करके जगा है महाराष्टर में और वहाँ पर पंजाब से बहुत सारे सिक्ष जो हैं वहाँ पर दर्शन के लिए गयत है और वापस जब वह पंजाब आय तो पता चला के कुछ सो से भी ज्यादा लोगों को कुरोना वाइरस का इंफेक्शन है तो अब महाराष्टर और पंजाब के बीच में तू तू मेमे की शुरुआत हो चुकी थी लेकिन वह सारी पॉलिटिकल चीज़ों को हम इग्नॉर करते हैं दे मोस्ट इंपोर्टन तिंग इस माइगरेशन लोग अल दूसरी जिगा पर जाते आते रहते हैं और यह सारी चीज़ों की वज़े से डेश का दुनिया का इकोनोमिक ग्रोथ जो है वो चलता आया है माइगरेशन एक बहुत ही इंपोर्टन चीज़ है और जो एक लव अगरवाल है उन्होंने बताया है कि यह तू-तू-मेमे जो हैं जो लोग इंफेक्टेड है उसके खिलाफ हमारी जंग नहीं हमारी जंग जो है वह यह कोरोना वाइरस के खिलाफ है तो किसी भी चीज़ को एक पॉलिटिकल लेकिन कोई यह कलर या फिर आइडेंटिटी स्टिक कर देना कि यह इस धर्म के लोगों ने फैलाया है या फिर य हो रहा है वो हो रहा है इस रीजिन के लोग फैला रहे हैं यह सारे स्टिरियो टाइप हमें मदद नहीं करेंगे यह हमरे देश को और ज्यादा कमजोर कर देंगे हमें कोरोना वाइरस के खिलाफ फाइट करनी है हमारे ही लोगों के खिलाफ फाइट नहीं करनी है और एक ची इसकी तब तक हमें हमारे घर पर ही सेलिब्रेट करने होंगे राइट हम पब्लिक गैधरिंग नहीं कर सकते हम सब के हित के लिए हैं मूविंग ऑन टू निउस आइटम्स यहां पर एक इन्फो ग्राफिक हैं फैटालिटी का गुजरात में फैटालिटी काफी ज्यादा हैं फाइप पॉइंट थी परसंट यानि कि इतने केस हैं और इतने लोगों की मृत्य हुई हैं मध्यपरदेश में भी टालिटी रेट जो हैं वो काफी ज्यादा है 5.3 वेस बंगेगॉल 5.2 महाराश्ट में 4.2 हैं महाराश्ट में कैसी ज्यादा है लेकिन फैटालिटी रेट कम है अच्थ स्टे promise का थो देख लीजीएगा एक दुखत बात है कि हमारे देश के पाच्छ जवान जो हैं वो शहीद हो गए इस एक टेररिस्ट को एंकाउंटर करते हुए चमुन किश्मिर में यह है वो जगा कुपवारा में तो वहाँ पर एक आतंगवादी हमला हुआ और आतंगवादी तो मारे गए लेकिन उसे के साथ-साथ हमरे देश के पाथ जवान जो है वो श में गोड प्रोटेक्ट देम डेली इस रेडी तू डील विथ कोविड-19 बताया है चीफ मिनिस्टर साहब ने एकरमिक रिकावरी में टेक एएर ची आई आई ने बताया है फिर यूपी में तीन हजार दोसों जितने माइगरेंस जो है वो वापस पहुंच गये है आसाम में कोवे का नाम है तो इसमें भारत का रेंक जो है वो आपको ध्यान में रखना है 180 में से 140 सेकंड आया और हमसे आगे हैं भूतान नेपाल श्रिलंका तो उन्होंने बताया कि यह गवर्मेंट ने इसको रिजेक्ट किया है इस रिपोर्ट को और वो स्टेप्स उठाएंगे य और सियॉल यानि कि साउथ कورिया ने ये बताया है कि नॉर्थ कॉरिया के लिडर किम किसी भी सरजरी के थूँ नहीं गुज़रे हैं। आपके लिए ईग दूसरा प्रस्ट ने नोर्थ कॉरिया और साउथ कॉरिया के बीच में जो एक बोर्डर है उसका एक नाम है खास नाम इसको parallel कहा जाता है, कौन सी parallel है वो बताईये and that's everything in today's description thank you very much for watching this video God bless you all, Jai Hind